नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं buxar खबर। 9 अप्रैल के समाचार बुलेटिन में आपका स्वागत है। हेडलाइंस के प्रायोजक हैं एलन सोली, पीपी रोड, पुरानी कचहरी के सामने चर्च मार्केट बक्सर। मिल रहा है अच्छी खरीद पर प्यारा उपहार। NEET biology in Buxar coaching institute by Prakash sir, Baba Nagar की गली, बाईपास रोड। नए सत्र में नामांकन शुरू। नजर डालते हैं सुर्खियों पर। अष्टमी तिथि को भरा गया कलश, रात्रि में होगी नवमी की पूजा। रामनवमी को लेकर शहर में फ्लैग मार्च, हुड़दंग पर रहेगी नजर। प्रशासन ने डीजे वालों को दी चेतावनी, बुलाई बैठक। दौड़ में चौसा के साधु ने पिस्टल को पछाड़ा। आग लगने से लाखों की फसल जलकर राख। गोलीबारी की घटना से प्रशासन परेशान, दो घायल। बक्सर के जवान को मिला राष्ट्रीय वीरता पुरस्कार। कोपवा में चल रहा सतचंडी महायज्ञ, भव्य मंदिर स्थापित। खबरें विस्तार से के प्रायोजक हैं आर के ज्वेलर्स, आकर्षक आभूषणों के विश्वसनीय विक्रेता यमुना चौक। कामधेनु नेक्स, नए जमाने की मजबूत सरिया। जिंदल पैंथर सीमेंट एवं सरिया के मुख्य विक्रेता गंगा सागर बिल्डिंग मटेरियल, गोलंबर बक्सर एवं सिमरी। संपर्क करें नीचे दिए गए इन नंबरों पर। अब खबरों की चर्चा विस्तार से। आज 9 अप्रैल को अष्टमी की तिथि है। चैत्री नवरात्र में आज महागौरी की पूजा होती है। माता की तस्वीर आपकी नज़रों के सामने है। धौल सफ़ेद कर्पूर गौर स्वरूप में माता हाथ में त्रिशूल लिए वृषभ देव के ऊपर सवार हैं। आज इनकी पूजा होती है। आज घरों में वार्षिक पूजा के लिए कलश स्थापित करने के लिए लोग कलश में जल स्थापित कर ले जाते हैं। यह दृश्य आप देख रहे हैं। शहर में आज कलश स्थापित करने के लिए लोग जल भर कर गंगा घाटों से घरों की तरफ रवाना हुए। बुलेटिन की दूसरी सुर्खी है, रविवार को रामनवमी मनाई जाएगी। इसके एक दिन पूर्व शहर में फ्लैग मार्च निकालते हुए जिला पुलिस के लोगों ने शांति अमन का संदेश दिया। साथ ही उन लोगों को सख्त चेतावनी दी जो किसी भी तरह के हुड़दंग की मंशा रखते हैं। प्रशासन के इस फ्लैग मार्च का इसका सीधा सीधा संदेश था, जिसमें नगर कोतवाल, मलाकार, औद्योगिक के थानाध्यक्ष मुकेश कुमार समेत महिला टीम, नगर की ट्रैफिक टीम एवं अन्य पुलिस पदाधिकारी शामिल थे। इन लोगों ने फ्लैग मार्च के उपरांत दिए गए संदेश में कहा कि सोशल मीडिया से लेकर हुड़दंग फैलाने वालों तक पर हमारी कड़ी नज़र रहेगी। किसी ने कोई गड़बड़ी की तो उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। बुलेटिन की तीसरी सुर्खी है, रामनवमी को लेकर के ही एक दिन पहले सदर एसडीओ धीरेन्द्र कुमार मिश्रा की अध्यक्षता में शहर के डीजे बजाने वालों की बैठक हुई। तस्वीर में वही लोग दिख रहे हैं। इन्हें चेतावनी दी गई, आप रामनवमी उत्सव के दौरान बड़े डीजे का प्रयोग नहीं करेंगे। माइक बज सकता है लेकिन ध्वनि पर भी नियंत्रण रखना होगा। बुलेटिन की चौथी सुर्खी है, चौसा प्रखंड मुख्यालय से सटे मूढ़ा बाबा के समीप बीते दिन शुक्रवार को घुड़दौड़ प्रतियोगिता का आयोजन हुआ। आप देख रहे हैं इस घुड़दौड़ में पाँच से अधिक घोड़े एक साथ दौड़ रहे हैं, लेकिन चौसा का रहने वाला घोड़ा साधु रेस में सबसे आगे निकल गया। पहले ही चक्र में उसने बढ़त बना ली। आप तस्वीरों में देख रहे हैं वह सबसे आगे आगे चल रहा है। बाकी के घोड़े अभी एक चक्कर लगाते तब तक वह लगभग सौ से डेढ़ सौ मीटर आगे निकल जाता। आप इस दृश्य में उसको देख रहे हैं, वह सीमा रेखा की सफ़ेद लाइन को क्रॉस कर जाता है। उसके कई लगभग एक डेढ़ मिनट बाद बाकी के घोड़े उसके पीछे पीछे पहुँचते हैं। साधु ने ब्रह्मपुर में आयोजित शिवरात्रि मेले में भी प्रथम स्थान प्राप्त किया था, जिसको लेकर कुछ लोगों ने तरह तरह की व्यंग्यबाजी की थी। आप इस साधु की तस्वीर को यहाँ गौर से देख सकते हैं। इसे ही इस वर्ष प्रथम पुरस्कार मिला है। बुलेटिन की पांचवी सुर्खी है, राजपुर प्रखंड के ईनापुर गाँव में शनिवार को भयंकर आग लग गई।
दे रहे हैं इस झरना पीछे लेकिन कुछ नहीं हुआ साला। पेट्रोल जैसा लग रहा है। सीनापुर में गाँव तो गेहूँ बहुत जल गया।
दोपहर के समय गेहूँ की खड़ी फसल में लगी आग की वजह से लगभग 50 बीघे से अधिक फसल जलकर राख हो गई है।
क्या बताएँ? इसमें तो हमारा गेहूँ नहीं था, लेकिन कोई बात नहीं, किसी और का तो था। आखिर किसाने का न था। हमारा भी फ़र्ज़ बनता है कि जैसे सुनने छोड़ छाड़ कर सब आ गए बुतवाने के लिए।
आप देख रहे हैं इस दृश्य में खड़ी फसल कैसे धू धू कर जल रही है।
ये कहाँ बुतने वाला है? ये बुतेगा, बिना जले हुए नहीं बुत सकता। बहुत गेहूँ जल गया दोस्तों, क्या।
महज कुछ घंटे में ही जब तक फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ मौके पर पहुँचती, लगभग 50 बीघे से अधिक खेत जलकर काला पड़ चुका था। सामने की तस्वीरें वही हैं, आसमान धुएँ से भरा हुआ था और ज़मीन इस हादसे को बयां कर रही थी। चारों तरफ तरफ मिट्टी काली पड़ी हुई थी। वहीं किसानों के चेहरे भी काले पड़े हुए थे, क्योंकि उनकी कई महीने की कमाई जलकर राख में तब्दील हो गई थी। सूचना के अनुसार रविवार को राजपुर के अंचल पदाधिकारी ने मौके के मुआयने की बात कही है, जिससे किसानों को मुआवजे की प्रक्रिया पूरी की जा सके। बुलेटिन की छठी सुर्खी है, पिछले दो दिनों से जिले में गोलीबारी की घटनाएँ हो रही हैं। शुक्रवार को कृष्णाब्रह्म थाना क्षेत्र के धरारा के समीप गोलीबारी की घटना हुई, जिसमें पूर्व फौजी धर्मेंद्र पाल की किहुनी में गोली जा लगी। वहीं दूसरी घटना शुक्रवार की देर रात लगभग ढाई बजे मुफस्सिल थाना क्षेत्र के डोमडेरवा गांव के समीप हुई, जहां अपने मवेशियों की रखवाली कर रहे बावन वर्षीय जीउत यादव को कमर के पास किसी ने गोली मार दी। सुबह आज शनिवार की सुबह जब मुफस्सिल थाने को घटना की सूचना मिली तो वह मौके पर पहुंची। स्थानीय ग्रामीणों ने बताया, बावन वर्षीय जीउत यादव को कमर के पास गोली लगी है, उन्हें गंभीर स्थिति में यहां से ट्रामा सेंटर रेफर किया गया है। घटना की वजह क्या है अभी किसी को ज्ञात नहीं है, क्योंकि वे एक साफ सुथरी छवि के व्यक्ति हैं, उनकी किसी से अदावत नहीं है। बुलेटिन की सातवीं सुर्खी देश के बहादुर जवान की वीरता से जुड़ी हुई है। आप इस तस्वीर में जिस जवान को देख रहे हैं, इनका नाम सोनू गौतम है, जो इटाढ़ी थाना क्षेत्र के चिलहर गांव के रहने वाले हैं। 23 जून 2019 को जम्मू के सोफिया में उन्होंने चार आतंकवादियों को मौत के घाट उतार दिया था, जिन्होंने सीआरपीएफ टीम पर हमला किया था। 9 अप्रैल को सीआरपीएफ द्वारा शौर्य दिवस मनाया जाता है। इस मौके पर उन्हें देश के गृह सचिव ने यह मेडल और प्रशस्ति पत्र प्रदान किया। आप इस तस्वीर में उसी नज़ारे को देख रहे हैं। अब यहाँ आगे फुटेज जब आप देखेंगे तो पूरे वृत्तांत को आसानी से समझ सकेंगे।
को जम्मू कश्मीर के शोपियां में घेराबंदी एवं तलाशी अभियान के दौरान एक हाइडआउट के अंदर छिपे आतंकवादियों ने तलाशी दल पर अचानक हमला कर भागने का प्रयास किया, किंतु दूसरी ओर तैनात सिपाही सोनू गौतम और सिपाही संजीव कुमार ने आतंकवादियों को मार गिराया।
अब अब के पर बोलिए।
इस अभियान में चार दुर्दांत आतंकवादियों को मार गिराया गया एवं भारी मात्रा में हथियार एवं गोला बारूद बरामद किए गए। इनके द्वारा प्रदर्शित अदम्य साहस एवं उच्च कोटि के पराक्रम हेतु इन्हें वीरता के पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। पदक प्राप्त करेंगे सिपाही सोनू गौतम।
क्या देख रहे हैं? देख देख फूफा जी।
मिल गए और कहा
वे आर्मी के चीफ है।
सिपाही संजीव कुमार।
देख लेने
मिल गए। धले रे कॉल लेकर रखे थे।
हो गए।
अरे भाई।
बुलेटिन की आठवीं सुर्खी है, डुमरांव अनुमंडल प्रखंड के समीप स्थित कोपवा गांव में भव्य काली मंदिर स्थापित किया गया है। यहाँ एक अप्रैल से ही सतचंडी महायज्ञ प्रारंभ है, जो 10 अप्रैल रामनवमी के दिन संपन्न हो जाएगा। आप इस मंदिर में स्थापित मां की प्रतिमा और सामने स्थित माता काली की छोटी पिंडियों के दर्शन कर पा रहे हैं। अब आपको हम पूरे मंदिर परिसर का दर्शन करा रहे हैं। ग्रामीण इलाके में इस तरह के भव्य मंदिर जिले में कम ही हैं। सूचना के अनुसार यहाँ आने वाले दिनों में कई देवी देवताओं की भी प्रतिमाएं स्थापित की जाएंगी, जिससे इस स्थान को रमणीक बनाया जा सके, दर्शनीय बनाया जा सके। आप सामने के परिसर को देख करके अनुमान लगाएंगे, यहाँ बहुत ही खूबसूरत परिसर, तालाब आदि का निर्माण हुआ है।
यह मंदिर अब अगले कुछ दिनों में आकर्षण का केंद्र होगा। अब चलते चलते आपको बुलेटिन की नौवीं सुर्खी से अवगत करा दें। डुमरांव थाने से सटे पुराना भोजपुर में जो जो नया भोजपुर ओपी के अंतर्गत आता है, बीते दिन शुक्रवार को बम फटने से प्रेमचंद गोड़ नाम के 55 वर्षीय व्यक्ति की मौत हो गई थी। उनका पुत्र राजू गोड़ घायल हो गया था। इस मामले में एनआईए की टीम आज शनिवार को पुराना भोजपुर जांच के लिए आई थी। अगले दिन फोरेंसिक टीम भी आने वाली है। हालांकि सूचना के अनुसार वह व्यक्ति घरेलू उपयोग अथवा पूजा पाठ के लिए पटाखे बनाता था, उसके पास लाइसेंस नहीं था। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। आप देख रहे हैं buxar खबर। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।